तो नेक्स सेटिंग ऑप्षिन जिसके बाते में बात करने वाला हूँ वह है मीडिया सेटिंग तो इसमें क्या होता है कि जब भी आप कोई image upload करते हो तो वह original size के साथ साथ वह तीन size और में convert होता है पहला होता है thumbnail size जो सबसे छोटा size होता है दूसर होता है medium size जो कि उससे थोड़ा बड़ा होता है जो कि post के archive page दे दिखता है और तीसर होता है large size जो कि आप post में include कर सकते तो यहां पे जो यह media setting है इसमें बैसिकली आप image का size सेट करते हो कि thumbnail का by default क्या size होना चाहिए या फिर उसको crop होगा या नहीं होगा medium size क्या होगा large size क्या होगा तो जो आप यहां पर predefined करोगे उन्हीं अब दिखा देता हूं कि जैसे आप देख सकते हो यहां पर कि WP content के अंदर upload folder में देख सकते हो आप 2 year बना हुआ है 2019 में अगर आप जाओगे तो देखोगे 11 और 12 दो मन्त बना हुआ है आप इसमें जाओगे तो देखोगे कि इस मन्त में मैंने एक भी upload नहीं किया है 11 में भी जाओगे तो 11 में जो upload हुआ था वह आप देख सकते हो कि मैं एक image upload कर रहा हूं और इसका already बन रहा है जो भी size वहां पर predefined है 32,500,90 ऐसा है ठीक है तो जो कि वहां पर defined था अब देख सकते हैं 2020 में एक नया folder बन गया पस्त और यहां पर जितने मैंने upload किये हैं media वह है तो इस तरीके से वह organize रहता है तो बस media setting में इतना ही है